Hey everyone, welcome back to my YouTube channel SAINI LEARNING CLASSES। मैं हूं आपके एजुकेटर नेहा सैनी। तो आज मैं आपके साथ लेसन प्लान शेयर करने वाली हूं related to states of matter, जो कि एक Physical Science का लेसन प्लान है। तो इसमें सबसे पहले हम क्या करेंगे, बोर्ड एंट्रीज करेंगे जिसमें date, subject, topic, class, period और ड्यूरेशन आएगा। उसके बाद हम क्या करते हैं, जनरल ऑब्जेक्टिव्स लिखते हैं। तो यहाँ पर हम जितने भी Physical Science के जो जनरल ऑब्जेक्टिव्स हैं वो सभी लिखेंगे। देन आफ्टर हम लिखते हैं स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स। स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव में आपके cognitive, affective and psychomotor objectives आएंगे, ये सभी हम लिख देंगे। उसके बाद आती हैं आपके, अ, टीचिंग लर्निंग मटेरियल, यानी कि chalk, duster, black board, chart, roller board, pointer etcetera जो आप यूज़ करने वाले हैं। फिर प्रीवियस नॉलेज आता है कि बच्चे को इस टॉपिक के बारे में प्रीवियसली क्या-क्या पता है। उसी प्रीवियस नॉलेज से हम क्या बनाते हैं, इंट्रोडक्टरी क्वेश्चंस बनाते हैं। और वही इंट्रोडक्टरी क्वेश्चन में जो लास्ट क्वेश्चन होता है वो, वो क्या होता है, प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन होता है, जिसका आपको प्रोबेबल आंसर मिल भी सकता है, नहीं भी मिल सकता है। और उसके बाद हम क्या करते हैं, स्टेटमेंट ऑफ एम देते हैं अपना, ठीक है। यानी कि हम क्या करते हैं, अनाउंस करते हैं टॉपिक का नाम। So students, today we will study about the states of matter. Next आपकी टेबल बनती है जिसमें teaching point, expected behaviour objective, teaching learning experience, इसमें प्यूपिल टीचर एक्टिविटी और स्टूडेंट एक्टिविटी दो आती है इसमें टेबल। उसके बाद teaching method, aids and techniques, and then आता है इवेल्युएशन। तो फर्स्ट जो टीचिंग पॉइंट है वो क्या है, states of matter है। फिर उसके आप क्या करेंगे, डेवलपिंग क्वेश्चन पूछते हैं उससे रिलेटेड, और उसमें आप क्या करते हैं, एक्सपेक्टेड बिहेवियर लिखते हैं, अ, एक्सपेक्टेड बिहेवियर का ऑब्जेक्टिव लिखते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे बच्चे क्या करते हैं, उस डेवलपिंग क्वेश्चन का आंसर देते हैं। कौन सा मेथड आप यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, क्वेश्चन आंसर मेथड यूज़ कर रहे हैं। फिर सेकंड डेवलपिंग क्वेश्चन पूछते हैं तो उसका आंसर आपको मिल भी सकता है, नहीं भी मिल सकता, तो प्रोबेबल आंसर आप यहाँ पे लिख सकते हैं। फिर आता है pupil teacher statement. Pupil teacher statement में आप क्या करते हैं, जो आपका, अ, टीचिंग पॉइंट है उसको आप क्या करते हैं, अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं, और एक्सप्लेन करने के साथ साथ आप यहाँ पे एक्सपेक्टेड बिहेवियर का ऑब्जेक्टिव भी लिखते रहते हैं। फिर इसके साइड में ही आप क्या करेंगे, इसके साइड में ही आप लिखेंगे स्टूडेंट्स आर लिसनिंग केयरफुली और note down their work in their notebook, ठीक है। यानी कि ब्लैक बोर्ड से वो अपना काम क्या कर रहे हैं, नोट डाउन कर रहे हैं। फिर यहाँ पे आपने explanation method with black board and demonstration technique आपने यहाँ पे यूज़ की है। आप एक चार्ट के माध्यम से यहाँ पर वो चीज़ दिखा भी सकते हैं। फिर आप क्या करते हैं, इवैल्यूएटरी क्वेश्चन पूछते हैं related to your teaching point.
नेक्स्ट आता है सेकंड टीचिंग पॉइंट है classification of states of matter. इसमें भी सेम वही टेबल्स बनेंगी ऊपर और उन्हीं टेबल्स में आप क्या करेंगे, सबसे पहले डेवलपिंग क्वेश्चंस पूछेंगे, उससे रिलेटेड एक्सपेक्टेड बिहेवियर ऑब्जेक्टिव लिखेंगे, फिर प्यूपिल टीचर स्टेटमेंट आप देते हैं जिसमें आप उस टॉपिक के बारे में अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं। नेक्स्ट इसके साइड में आप क्या करेंगे, जो आंसर्स हैं डेवलपिंग क्वेश्चंस के जो आंसर्स आए हैं वो लिखेंगे, फिर क्वेश्चन आंसर मेथड लिखेंगे। उसके बाद आप क्या करते हैं, यहाँ पर स्टूडेंट के उसमें लिखेंगे कि student will listen carefully and note down black board work in their notebook. और यहाँ पे आप जो मेथड यूज़ कर रहे हैं explanation method with black board and demonstration technique आप यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। आपने अगर कोई चार्ट बनाया है मिनिएचर, उसका मिनिएचर बना करके आप यहाँ पे उसको पेस्ट कर सकते हैं। और फिर लास्ट में पूछते हैं इवैल्यूएटरी क्वेश्चन। नेक्स्ट आता है inter conversion of states of matter, जो कि क्या थर्ड टीचिंग पॉइंट है। अब ये थर्ड टीचिंग पॉइंट भी आप सेम उसी तरह से लिखेंगे जैसे आपने फर्स्ट और सेकंड पॉइंट्स लिखे हैं। Teaching point, expected behaviour objective, teaching learning experience, pupil teacher activity, student activity आएगी। फिर आएगा teaching method, aids and technique and then evaluation. ये टेबल बनती है, इस टेबल में आप क्या करते हैं, डेवलपिंग क्वेश्चन सबसे पहले पूछते हैं, फिर बच्चे उसका आंसर करते हैं, फिर उससे रिलेटेड आप क्या करते हैं, जो आपका टीचिंग पॉइंट है उससे रिलेटेड आप क्या करते हैं, बच्चों को एक्सप्लेन करते हैं, उनको समझाते हैं और कंटेंट प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, पीपल टीचर स्टेटमेंट में वो जो टॉपिक है उसको आप क्या करेंगे, अच्छे से यहाँ पर एक्सप्लेन करेंगे। अगर उससे रिलेटेड आपने कोई भी चार्ट या मिनिएचर या किसी भी तरह की कोई भी चीज़ आपने बनाई है तो वो आप यहाँ पर अपने लेसन प्लान में दिखा सकते हैं। और लास्ट में आप क्या करेंगे, इवैल्यूएटरी क्वेश्चन पूछेंगे।
फिर आता है आपका थर्ड टीचिंग पॉइंट के बाद रिकैपिचुलेशन। रिकैपिचुलेशन क्वेश्चंस आप यहाँ पे पूछेंगे, ठीक है। छोटे छोटे क्वेश्चंस आप यहाँ पे पूछ सकते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स पूछ सकते हैं, एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन पूछ पूछ सकते हैं रिलेटेड टू टॉपिक, यानी कि टॉपिक से रिलेटेड आप क्या करेंगे यहाँ पे क्वेश्चंस पूछेंगे। फिर इसके बाद आती है ब्लैक बोर्ड। जो भी आपने ब्लैक बोर्ड पे काम किया वो सभी आप यहाँ पे ब्लैक बोर्ड काट करके उस पर लिख करके आप यहाँ पे उसको पेस्ट कर देंगे। और जो ये बोर्ड एंट्रीज हैं ये आपको कंप्लीट करनी है। डेट क्या है उस दिन की डेट आप डालेंगे, पीरियड डालेंगे, फर्स्ट है, सेकंड है, थर्ड है, फोर्थ है। फिर नीचे आता है होमवर्क। फिर होमवर्क के साइड में आपके आता है यहाँ पे सुपरविज़न चार्ट यहाँ पे चिपकता है। तो जब आपका लेसन प्लान जो है चेक कर, करते हैं सुपरविजन्स, यानी कि जो आपके बेसिकली जिनके सुपरविज़न में लेसन प्लान जो है चेक हो रहा है, जब वो टीचर्स जो है आपका लेसन प्लान चेक करते हैं तो उसके अकॉर्डिंग वो क्या करते हैं आपको यहाँ पर रिमार्क्स देते हैं, ठीक है। तो वो यहाँ पर वो चार्ट जो है वो पेस्ट होता है जब आप कोई भी लेसन प्लान पढ़ाएंगे तो जब वो चेक होगा, ठीक है, पढ़ाते टाइम उसमें क्या दिए जाते हैं आपको रिमार्क्स दिए जाते हैं। तो वो ऑलरेडी मैं आपको दिखा भी चुकी हूँ सुपरविज़न चार्ट कैसा होता है। तो वो यहाँ पर आप पेस्ट करते हैं और उसको फिल किया जाता है। और फिर जो टी जो वहाँ पर जो आपको सुपर जो आपका सुपरविज़न कर रहे हैं वो टीचर्स आपको क्या कर देते हैं, रिमार्क देते हैं, ठीक है। So that's all for today. I hope आज का सेशन भी आपको पसंद आया होगा। और लेसन प्लान की मेरे पास जितनी वीडियोस हैं या जितना मेरे पास लेसन प्लान्स है एटलीस्ट मैं उतने तो आपको प्रोवाइड करा ही दूँगी। तो कोशिश तो मेरी यही रहेगी कि जितने मेरे पास है वो सारे मैं आपको प्रोवाइड करा ही दूँ। So that's all for today. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। I hope आज की वीडियो भी आपको पसंद आई होगी। Bye bye everyone, thanks for joining.